ये है दुनिया की सबसे उची मूरत Statue of Unity 182 मीटर उची ये मूरती है बारत के पहले ग्रह मंत्री सरदार वलबबाई पटेल की अमेरिका की Statue of Liberty से दोगुनी उची Statue of Unity का अनावरन 31 अक्तूबर 2018 को परदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने किया Statue of Unity सरदार सरोवर डैम के दक्षिन में स्थिद नर्मदा नदी के एक टापू पर 3,000 करोड रुपए के बारी बरकम खट से बनवाई गई है Infrastructure Company Larson and Tubro ने ये प्रोजेक्ट रिकॉर्ड 33 महीनों में पूरा किया लेकिन इस स्टैच्यू की जो भव्यता हमें दिखाई जा रही है क्या वही पूरा सच है शायद नहीं 3,000 करोड की इतनी बड़ी रकम जो इस मूर्ती को बनाने में खर्च की गई अगर जरूरत मंदों की मदद मी दी जाती तो कई जिन्दगियां बदल सकती थी क्या खुद सर्धार पटेल ऐसी मूर्ती बनाने की इजाज़त देते शायद नहीं आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दुनिया की सबसे उची प्रतिमा स्टैच्यू ओफ यूनिटी का काला सच क्या है किसी भी राय को बनाने से पहले इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें दमिस्टिका लैंड पर आप सबी का एक बार फिरसे स्वागत है आपको बता दें कि 31 अक्तूबर 2018 को देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने बारत के लहपुरुष सरदार वल्लब बाई पटेल की कांसे से बनी इस मूर्थी का अनावरन किया सरदार पटेल हिंदुस्तान के एक महान राजनेता थे उन्होंने आजादी के बाद कई रियासतों को बारत में मिलाने के लिए एहम कदम उठाये थे और इसलिए इस प्रतीमा का नाम भी Statue of Unity याने की एकता की मूरत रखा गया लौपुरुष की इस विशाल मूर्थी का सपना नरेंद्र मोधी ने गुजरात के सियम रहते हुए देखा था और अब प्रदानमंत्री के तौर पर उन्होंने अपने इस सपने को पूरा किया एक और जहां कुछ लोग इसकी बव्यता की तारीफ करते नहीं थक रहे वहीं कुछ लोग इस टैच्यू के निर्मान पर कई सवाल खड़े कर रहे हैं सबसे पहला प्रशन इस प्रोजेक्ट में लगे चाइनीज मैटीरियल और वर्क फोर्स को लेकर उठा आपको बता दे कि इस टैच्यू को बनाने के लिए बीजेपी ने पूरे देश में एक लोहा कैम्पेन चलाया था जिसमें लाखों किसानों ने अपने पुराने लोहे के औजार दान में दिये इस लोहे को पिगला कर इस टैच्यू को बनाया जाना था लेकिन ऐसा हुआ नहीं इस पूरे प्रोजेक्ट का टेंडर लार्सन एंड टूबरो कंपनी के पास था जिसने इस टैच्यू को बनाने में इस्तेमाल किया गया पीतल चाइना की TQ आर्ट फाउंडरी से आयात किया इस प्रोजेक्ट पर हजारों चाइनीज मजदूरों और एंजिनेरों ने काम किया इसका स्टील फ्रेमवर्क तक चीन से मंगवाया गया था अब अगर इस टैच्यू को कुछ लोग Made in China कह रहे हैं तो क्या गलत है ये सभी पैनल्स और डेजाइन्स यहीं भारत में भी तयार किये जा सकते थे वहीं इस प्रोजेक्ट के आसपास के लोग किन परिस्तितियों का सामना कर रहे हैं इसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते सबसे ज्यादा नुकसान उन किसानों का हुआ है जो नर्मदा नदी के किनारे तो रह रहे हैं लेकिन अपने खेतों में पानी के लिए तरस रहे हैं सरदार सरोवर के 9 किलोमेटर के दाइरे में आमदला, बादरवा और संद्रोली जैसे गाउं है इनमें जो नहरे बनी हैं वो बेहत कमजोर है नर्मदा का पानी गुजरात के दूर दरास इलाकों में तो पहुँच रहा है लेकिन यहां नहीं पहुँचता इस मूर्थी के आसपास 20 गाउं ऐसे हैं यहां लोगों को पानी जैसी बुन्यादी जरूरत के लिए भी मशक्कत करनी पड़ती है इस प्रोजेक्ट से 72 गाउं के लगबग 75,000 लोग प्रभावित हुए है इस प्रोजेक्ट में जिन किसानों की जमीने ली गई उन्हें अभी तक उसका मुआवजा भी नहीं दिया गया है एक रिपोर्ट के मुताबिक नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में आदिवासियों की उच्छ शिक्षा का स्थर गुजरात में सबसे कम है यहां सिरफ 5 प्रतिशत युवा ही उच्छ शिक्षा प्राप्त कर पाते हैं 6 लाग की आबादी वाले इस डिस्ट्रिक्ट में एक भी ऐसा अस्पताल नहीं है यहां ICU जैसी जुरूरी सुविदा हो यहां की 85 प्रतिशत महिलाएं कुपोशन की शिकार है यहां के आदिवासी इतने गरीब हैं कि उनके पास शरीर ढखने के लिए कपड़ा और रहने के लिए पक्का गर तक नहीं है इसी प्रोजेक्ट के हिस्से में बने बांध से तरवी जनजाती के कई गाउं जलमगन होने की कगार पर हैं इतना ही नहीं जम्बू गोडा के नारू कोट के आठ गाउं वहां रिजॉट बनाने के लिए खाली करवा दिये गए रिहबिलिटेशन पैकेज के मुताबिक जमीन या पैसे भी हिसाब से नहीं दिये गए स्थानिय निवासियों ने कई बार प्रदर्शन कर अपना रोश भी वक्त किया लेकिन सुनने वालों की बहुत कमी है विस्थापितों की रोजी रोटी छिन गई गर खेट सब चला गया सरकारी मुआवजे से जिन्दगी कट जाएगी ऐसा लगता नहीं अब आप ही बताएं जिस देश में आज भी गरीब बूग से मर रहा हो किसान चंद हजारों के करजे तले धब कर आत्महत्या करने को मजबूर हो उस देश में तीन हजार करोड रुपई की पब्लिक मनी एक मूर्ती पर खर्च कर देना कहां की समझदारी है परेटन की जो संभावनाएं सरकार दिखा रही है उस पर अमल भी करें तो ROI यानि Return of Investment में अभी कई दशक लग जाएंगे ये कैसा विकास मूर्डल है कि एक मूर्ती के नाम पर हजारों करोड खर्च कर दिये जाएं वो भी तब जब खुद के अपने लोग रूटी कपड़ा और मकान के लिए तरस रहे हूं सरदार पटेल जीवित होते तो उन्हें ये कभी मनजूर ना होता तीन हजार करोड से कितने हॉस्पिटल, कितने स्कूल और कितनी बुन्यादी सुविदाएं हम यहां पहुचा सकते थे इसका अंदाजा लगाया जा सकता है तै करना उस करदाता का काम है जो सरकारों के द्वारा अपने दिये करका सही इस्तेमाल सुनिश्चित करने में रूची नहीं लेता उमीद है चश्मे से कुछ दूल तो जरूर हटी होगी अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं अगर किसी विशय पर आप एक विशलेशन चाहते हैं तो वो भी बता सकते हैं सब्सक्राइब करें दमिस्टिका लैंड यूट्यूब चैनल ऐसी सभी इंटरस्टिंग वीडियोस के लिए